Hey guys, welcome to psych Awareness. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो काफ़ी बड़ी वैकेंसीज की बात करने वाला हूँ NGO की तरफ से। NGO का नाम है आपका Educate girls, जो सिंस 2007 से एजुकेशन girls के ऊपर काम कर रहा है। तो एम्पावरमेंट, वुमेन एम्पावरमेंट और girls एजुकेशन के ऊपर काफ़ी अच्छा काम कर रहा है Educate girls NGO। यहाँ पर करंट ओपनिंग की बात हम करने वाले हैं, ठीक है। तो बात कर लेते हैं, बहुत सारे वैकेंसी हैं और जो सैलरी है उसकी तो दिक्कत लेना ही मत। 30 लाख पर एनम, यानी कि 30 लाख का CPA है, किसी में 20 लाख, किसी में 16, किसी में 15, किसी में 4 लाख। तो अच्छी खासी सैलरी आपकी है इसमें और सभी फील्ड के स्टूडेंट अप्लाई कर पाएंगे इन वैकेंसीज में। वैकेंसीज देख लो आपके सामने है, अलग अलग लोकेशन से है, बट आप अप्लाई सभी लोकेशन में कर पाओगे और मल्टीपल पोस्ट के लिए भी आप अप्लाई कर पाओगे। कोई भी फीस नहीं है, रिटन एग्जाम नहीं होगा, इंटरव्यू इसका ऑनलाइन होगा आपका और जाके आप सीधे फिर ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। तो ये सारी वैकेंसीज आपकी, तो सभी में अप्लाई कर सकते हो जिसके लिए आप एलिजिबल हो। तो ज़्यादातर यूपी, राजस्थान, महाराष्ट्र, मुंबई, मध्य प्रदेश, अलग अलग लोकेशन पे हैं। जो आपको लोकेशन आपके आसपास है, आपको जाना है, वहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हो। तो बात कर लेते हैं, सबसे नीचे से शुरू करते हैं और ऊपर की पोस्ट की तरफ जाते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं इम्पैक्ट एसोसिएट की जॉब के बारे में। तो इम्पैक्ट एसोसिएट की जो जॉब रहेगी वो ये उसका पोजीशन का डायग्राम है। सबसे ऊपर रहेगा डिस्ट्रिक्ट ऑपरेशन लीड, फिर डिस्ट्रिक्ट इम्पैक्ट स्पेशलिस्ट और सबसे नीचे आएगा उनका इम्पैक्ट एसोसिएट, जो आपको काम करेगा इन दोनों के नीचे। अब रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है आपके इस जॉब में देख लो। आपको डेवलप डिस्ट्रिक्ट ब्लॉक प्लान, आपको फंक्शन प्लानिंग करनी है, आपको रेगुलर रिव्यू करना है इंडिकेटर्स के, आपको जो प्लान है डिस्ट्रिक्ट के और कैलेंडर है रेगुलर ट्रैक को रिव्यू करना है, आपको जो फंडिंग है उनका डाटा, ये सब का आपको काम करना है इसमें। यानी कि एक तरह से आप मॉनिटरिंग एंड इम्प्लीमेंटेशन का आपको वर्क करना है कुल मिला के इस पोस्ट में इम्पैक्ट असिस्टेंट की। अब क्वालिफिकेशन क्या है इस पोस्ट के लिए, और लास्ट में और बड़ी पोस्ट भी है, तो लास्ट तक वीडियो देखना, वीडियो को लाइक कर देना पहले ही, क्योंकि इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए है ये, ठीक है। तो आपको ब्लॉक वगैरह में काम करना पड़ेगा और डॉक्यूमेंटेशन का वर्क है आपका। अब बात करते हैं ऐसी क्वालिफिकेशन क्या इन्होंने रखी है। तो स्किल्स क्या रिक्वायर्ड है। स्किल्स वही, आपको कंप्यूटर आना चाहिए, आपको आपके अंदर एबिलिटी होनी चाहिए, आपको मल्टीपल वर्क शिफ्ट जो भी है वो आप देख लेना, ये सभी में होता है, ठीक है। अब प्रेफरेंस किन्हें मिलेगी या जॉब में अप्लाई कौन कर सकता है। अगर आपने ग्रेजुएशन करा है अपना इकोनॉमिक्स से तो अप्लाई कर सकते हो, अगर आप ग्रेजुएट हो स्टैट्स से तो अप्लाई कर सकते हो, अगर आप ग्रेजुएट हो सोशल साइंसेस से, यानी कि psychology, sociology, social work, history, pol science, किसी से जो भी सोशल साइंसेज में आते हैं उनसे अगर आप ग्रेजुएट हो तो अप्लाई कर सकते हो। और भी डिप्लोमा वगैरह कंप्यूटर्स के हैं तो भी अप्लाई कर सकते हो। अगर नहीं है डिप्लोमा कंप्यूटर का तो उसके बिना भी अप्लाई कर सकते हो। बाकी आपको हिंदी अच्छे से आनी चाहिए बोलना और लिखना, बाकी आपको बेसिक नॉलेज इंग्लिश की होनी चाहिए, ठीक है। इंग्लिश कंपलसरी नहीं है, बेसिक नॉलेज आपको लिखनी पढ़नी आनी चाहिए और मिनिमम 2 या 3 ईयर का एक्सपीरियंस आपसे मांगा जाएगा इस पोस्ट के लिए इम्पैक्ट एसोसिएट की, ठीक है।
ये हो गया। इम्पैक्ट एसोसिएट की सैलरी कितनी है, मैं सैलरी देखते हैं इसकी। इम्पैक्ट एसोसिएट कहाँ पर है कोई देखते हैं, सैलरी वगैरह पता लगा लेते हैं। ये इम्पैक्ट मैनेजर, अभी देखते हैं सैलरी देखेंगे इसकी। इम्पैक्ट एसोसिएट आपकी जॉब लोकेशन क्या रहेगी, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, ये आपकी जॉब लोकेशन है स्टेट में। और लोकेशन क्या है, सिद्धि, बांसवाड़ा एंड सिरोही। और जो आपका कंपेंसेशन है पर मंथ है वो 2.1 लाख पर एनम CTC आपका इसमें है। तो आप जाओगे यहाँ से, इसमें जाके अप्लाई करना, ऑनलाइन अप्लाई हो जाएगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट पोस्ट की, जिसका नाम है आपका प्रोग्राम एसोसिएट। और देख लेते हैं ये किस नंबर पर आती है। यह है प्रोग्राम एसोसिएट का चार्ट। तो ये आता है आपका थर्ड नंबर पर। इस आपके नीचे काम करेगा एक हेल्प डेस्क ऑपरेटर यानी कि एक क्लर्क। तो क्लर्क के ऊपर आप हुए, फिर आपके ऊपर डिस्ट्रिक्ट ट्रेनिंग ऑफिसर, उससे ऊपर डिस्ट्रिक्ट ऑपरेशन लीड, ठीक है। तो ऐसा आपका ये रहेगा हायरार्की सर्विस की। और आपको इसमें क्या काम करना है, आप काम पढ़ लेना, बहुत सारी पोस्ट हैं, वीडियो लंबी ना हो जाए इसलिए मैं सीधे क्वालिफिकेशन आपको बता देता हूँ कि क्या क्या क्वालिफिकेशन इसमें मांगी हुई है आपसे। तो प्रोग्राम एसोसिएट है तो प्रोग्राम के अंदर आपको काम करना है। अगर आपने अपना MSW करा है तो अप्लाई कर सकते हो, या फिर डिप्लोमा करा है सोशल वर्क में तो भी अप्लाई कर सकते हो। और जहाँ पर MSW मांगा हो जाता है वहाँ पर साइकोलॉजी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, वहाँ पर सोशोलॉजी वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, वहाँ पर MA economics वाले भी अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि MA social sciences के अंदर जितने भी सब्जेक्ट आते हैं वो सभी इस वैकेंसी में अप्लाई कर पाएंगे। बाकी आपको हिंदी की अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, लिखना और पढ़ना, बाकी बेसिक नॉलेज इंग्लिश की आपको चाहिए। और 3 to 5 year का एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए। अगर नहीं है 3 to 5 year का एक्सपीरियंस तो आपके पास 1 ईयर का एक्सपीरियंस तो मिनिमम होना चाहिए इन पोस्ट के लिए, क्योंकि अगर आपको इतनी अच्छी सैलरी मिल रही है तो 1 ईयर का एक्सपीरियंस भी अगर आपके पास है तो आपको डेफिनेटली कॉल आएगी। इससे पहले भी काफ़ी बच्चों को आई थी, वीडियो बनाया था, तो 1 ईयर का एक्सपीरियंस मिनिमम चाहिए आपको। तो अब ये कौन सी है, प्रोग्राम एसोसिएट, ठीक है। प्रोग्राम एसोसिएट ये है आपका, इसमें भी 2.1 लाख पर एनम है। ये है आपका राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश में। और यहाँ पर राजस्थान में कहाँ है, उदयपुर, बांसवाड़ा, प्रयागराज, सिंगरौली, सिरोही, फतेहपुर, सिद्धि। तो ये लोकेशंस है जॉब की आपकी। उसके बाद बात कर लेते हैं अगली पोस्ट जो है आपकी प्रोग्राम मैनेजर। तो पोजीशन क्या रहेंगी आपकी राजस्थान और यूपी, ये आपके रहने वाली है। अब क्या की रिस्पॉन्सिबिलिटी है इसकी, ये काफ़ी एक बड़ी पोस्ट होगी क्योंकि इसमें 7 ईयर का एक्सपीरियंस इन्होंने मांगा हुआ है। और आप 7 ईयर का एक्सपीरियंस मांगा है प्रोग्राम मैनेजर में, तो सैलरी भी देख लेते हैं कितनी मिलेगी इसको। अगर 7 ईयर का एक्सपीरियंस है तो प्रोग्राम मैनेजर कहाँ पर देखते हैं एक बार रुको। प्रोग्राम मैनेजर 12 लाख पर एनम है इसका सैलरी पैकेज आपका। और अगर आपके पास 1 to 7 year के बीच में एक्सपीरियंस है तो भी आप फिल कर सकते हो प्रोग्राम मैनेजर की पोस्ट को। जॉब लोकेशन राजस्थान, उत्तर प्रदेश, और लोकेशन अगर डिस्ट्रिक्ट में बताऊं तो उदयपुर और प्रयागराज, ठीक है। उसके बाद अगली है आपकी program manager impact project data analysis, location UP और राजस्थान ही इसकी रहेगी।
इसमें क्या मांगा है बात चेक कर लेते हैं। इसमें आपसे 2 या 3 ईयर का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है इसमें भी। तो मैंने बताया वही कि अगर 1 ईयर का एक्सपीरियंस भी है तो भी अप्लाई कर पाओगे। A graduate degree in mathematics, economics और कंप्यूटर साइंस, इसके अलावा अदर सब्जेक्ट में भी अगर ग्रेजुएशन कराए तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये हो गया। अब जहाँ भी आपको अप्लाई करना है, एक पोस्ट और बात कर लेते हैं जो है आपकी प्रोग्राम ट्रेनिंग ऑफिसर PTO की। तो PTO में क्या, इसमें क्या मांगा है आपसे, post graduate in social sciences, यानी कि master in psychology, social work, sociology, economics, history, pol science, geography, जितने भी सब्जेक्ट आते हैं सोशल साइंसेस के अंदर वो सभी अप्लाई कर पाएंगे। मिनिमम 3 to 5 year का एक्सपीरियंस चाहिए आपको, ठीक है। तो 1 ईयर का एक्सपीरियंस भी चल जाएगा, बता दिया मैंने आपको। आपको इन सभी पोस्टों के लिए आपकी जो बेसिक हिंदी की नॉलेज है वो अच्छी होनी चाहिए, बोलना, लिखना, पढ़ना। बाकी इंग्लिश बेसिक आती ही चल जाएगा, इंग्लिश की नहीं डिमांड रहती इसमें। तो यहाँ पर आप जिस पोस्ट के लिए भी आपको अप्लाई करना है, आप यहाँ पर जाओगे वेबसाइट में, यहाँ पर करोगे क्लिक अप्लाई में, तो ये आपका फॉर्म जो है यहाँ पर खुल जाएगा, ठीक है। तो बाकी आप अपनी ईमेल आईडी लॉगिन करना है उसमें, और उसके बाद आपका जो है फॉर्म वो फिल होना चालू हो जाएगा। बस इतना ही आपको करना है। तो सैलरी आपको बता दी मैंने कितनी कितनी है। प्रोजेक्ट मैनेजर में 12 लाख पर एनम है, मैनेजर इंपैक्ट में 9 लाख पर एनम है। अगर और जाओगे तो और भी मिलेंगी आपको, देखो नीचे कितनी, जितना एक्सपीरियंस होगा उतनी अच्छी सैलरी आपको इसमें दी जाएगी। तो वो भी दिखाता हूँ मैं सैलरी कितनी कितनी है इसमें। प्रोग्राम एसोसिएट में इतनी है 2.9, डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम ऑफिसर में 4 lakh per annum, manager in communication 9 lakh per annum, data analyst, अगर आपको डाटा एनालिस्ट करना आता है तो आपको 12 से 15 लाख पर एनम मिलेगा। अगर आप हेड रिसोर्स मोबिलाइजेशन में 25 लाख पर एनम है, हेड एवोल्यूशन एंड रिसर्च के अंदर 30 लाख पर एनम है। तो सैलरी काफ़ी अच्छा देता है जो आपका Educate girls NGO है, क्योंकि इनके पास फंडिंग अच्छी होती है, काम काफ़ी अच्छा ये NGO कर रहा है इंडिया के अंदर, Educate girls NGO। तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव, वीडियो को लाइक शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो कैसे लगी कमेंट में बताओ। बाकी जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए thank you.